यह Bible in One Year का हिंदी प्रक्रण है 221 दिन महांता के तीन स्तर हमारी पत्रिकाएं और TV स्क्रीन अमीर, सुंदर और मजबूत कहानियों से भरे हुए है हमारी संस्कृती इन चीजों को एक मंचिका पर रखती है और हमें से बहुत से उन्हें पाने की अभिलाशा करते है इन चीजों के साथ कुछ गलत नहीं है लेकिन वे सब कुछ नहीं है फ्रेंच फिलोसोफर ब्लेस पॉसकल ने महांता के तीन करम के बारे में बताया है अमेरी, सुंदर्ता और ताकत उनकी भौतिक महांता के पहले भाग में आते हैं इसके उपर उंचा महांता का दूसरा स्तर है यह प्रतिभा, विज्ञान और कला की महांता है माइकल एंजलो की कला या बाख का संगीत या अलबर्ट ऐन्स्टाइन की कुछागर बुध्धी की महांता भौतिक महानता से कहीं उपर इनका दर्जा है किन्तो पॉस्कल के अनुसार एक तीसरे प्रकार की महानता है पवित्रता का क्रम और यहां पर लगभग एक अनन्त गुनवत तात्मक अंतर है दूसरे और तीसरे विभाग के बीच में यह तत्य की एक अमीर व्यक्ती मजबूत या कमजोर अमीर या गरीब बहुत विद्वान या अनपड है यह किसी चीज को जूरती या घटाती नहीं है क्योंकि उस व्यक्ती की महानता एक अलग और बिलकुल अनन्त स्तर में है यह हम सभी के लिए खुला है कि महान बने पवित्रता के क्रम में शब्द पवित्र पवित्र किया गया पवित्र पवित्रता बाइबल में 500 से अधिक बार दिखाई देता है परमेश्वर पवित्र है वह आपको अपना पवित्र आत्मा देते हैं आपको पवित्र करने के लिए और आप उनकी पवित्रता में सहभागी होने के लिए बुलाए गए हैं शब्द संत का अर्थ है पवित्र लोग नए नियम में यह सभी मसीहियों पर लागू होता है आप पवित्र बनने के लिए बुलाए गए हैं पहला कुरंथियों एक का दो पवित्रता एक वर्दान है जिसे आप ग्रहन करते हैं जब आप इशु पर भरोसा करते हैं उनके सत्यनिष्ठा और पवित्र आत्मा के वर्दान को ग्रहन करते हैं परमेश्वर के वर्दान के प्रती आभारी उत्तर में एक पवित्र जीवन जीने का प्रयास करें, पवित्रात्मा की सामर्थ में इशु का अनुकरण करने के द्वारा। बजन सहिता 93 का 1-5 पवित्र परमेश्वर परमेश्वर सारी स्रिष्टी के निर्माता हैं लेकिन वह उस विश्व से अलग रखे गए हैं जो उन्होंने स्थापित की है वह स्रिष्टी की सारी चीजों से अधिक महान और प्रतापी हैं महासागर के शब्दों से भी अधिक बजन सहिता के लेखक स्तुती की पराकाष्ठा परमेश्वर की पवितरता पर आधारित है। परमेश्वर आपकी पवितरता की सुन्दरता में हम आपकी अराधना करते हैं। आप एक मात्र पवितर परमेश्वर हैं। स्वयम, सत्यनिष्ठा, वरिष्टता से दूर रहिए। दूसरा वहां पर सिध्धतवादी होना हैं। केवल परमेश्वर पूरी तरह से पवितर हैं। हमें स्रिष्टता की लालसा करने की आवशकता हैं। लेकिन हम इस जीवन में सिध्धता को प्राप्त नहीं करेंगे। हमारी पवितरता परमेश्वर की पवितरता के प्रती उचित उत्तर है। और फिर भी यह केवल परमेश्वर के वर्दान और अनुग्रह के द्वारा संभव बनाई गई है। क्योंकि चर्च को पवितर होना चाहिए इसलिए पॉलूस यह देखकर हैरान हो गए कि कुरिंथ में क्या चल रहा था। यहां तक सुनने में आता है कि तुम में व्यभिचार होता है वरन ऐसा व्यभिचार जो अन्यजातियों में भी नहीं होता। वह लिखते हैं और तुम शोख तो नहीं करते जिससे ऐसा काम करने वाला तुम्हारे बीच में से निकाला जाता। चर्च पवितर रहे इसलिए अनुशासन का इस्तेमाल करने की आवशकता है। कुछ घोर पाप हैं जिसके परिणाम स्वरूप उन्हें चर्च में से बाहर निकाल देना चाहिए। ऐसे पाप हैं जो पूरी तरह से स्पष्ट हैं। उधारन के लिए व्यभिचार के मामले में यह एक घोर प्रकार का व्यभिचार है। एक मनुश्य और उसकी सौतेली मा के बीच में। पूर्वक और लगातार पीते हैं। यहां पर पॉलूस का ध्यान उन लोगों पर नहीं है जो शराब या किसी दूसरे व्यशन छोड़ने का प्रयास कर रहे हैं। जिनके लिए चर्च को चंगाई का एक स्थान होना चाहिए ना कि नकार दिये जाने वाला स्थान। यहां पर शब्द दूसरी बुरी आदतों से जुड़ा है, हिंसा और व्यविचार। पॉलूस इसे पूरी तरह से स्पष्ट करते हैं कि वह चर्च के बाहर वालों के विशय में बात नहीं कर रहे हैं। इसके बजाए पॉलूस कह रहे हैं कि यदि लोग बिना पश्चाताप के ऐसे तीक्ष्ण और स्पष्ट पाप में बने रहते हैं, तो चर्च में उनके लिए कोई स्थान नहीं है। यदि हम मामले से न निप्टे, एक छोटा सा खमीर पूरे आटे को खमीर कर देगा, यह पूरे चर्च को प्रभावित करेगा। इसलिए चर्च का अनुसाशन बहुत ही सकारात्मक है। इस तरह से कि वह व्यक्ती को सक्षम बनाता है कि अपने व्यवहार का सामना करे और इससे निप्टे। यह चर्च के लिए भी सकारात्मक है क्योंकि यह समस्त चर्च समुदाय में बुराई को फैलने से रोकेगा। पुराना नियम इतियास 28 का 1 से 29 के 30 तक पवित्र मंदिर दाउद को पवित्र मंदर के निर्मान के लिए तयार करने के लिए बुलाया गया था क्योंकि मंदर पवित्र था दाउद स्वयम इसे नहीं बनवा पाए क्योंकि उन्होंने बहुत सी लडाईयां लड़ी थी, बहुत से लोगों की हत्या की थी किन्तु परमेश्वर ने दाउद का मार्गदर्शन किया कैसे मंदिर का निर्मान करना है ये योजना आत्मा के द्वारा उनके दिमाग में रखी गई अक्सर इसी तरह से परमेश्वर हमारा मार्गदर्शन करते हैं एक निश्च तरीके से कारी करने के लिए वह हमारे दिमाग के सामने कारण रखते हैं दाउद ने अपने पुत्र सुलेमान को यह कारी सौपा उन्होंने उनसे कहा तुखरे मन और प्रसन जीव से उसके सेवा करता रह क्योंकि यहवा मन को जांचता और विचार में जो कुछ उत्पन होता है उसे समझता है परमेश्वर आपको पवित्रता के लिए बुलाते हैं जैसा कि उन्होंने सौलेमान के साथ किया जो कारी हृदय, इच्छा और विचार से परे जाता है दाउद ने कहा कि परमेश्वर वह परमेश्वर हैं जो हृदय को जांचते हैं और विश्वस नियता से प्रसन होते हैं दाउद खरे मन का एक व्यक्ति था यह पवित्रता की एक अच्छी परिभाशा है ऐसा कहा जाता है कि हर एक के पास तीन जीवन है एक जनता का जीवन एक व्यक्तिगत जीवन और एक गुप्त जीवन पवित्रता है एक खरा जीवन जीना ना की बेमानी का जीवन जीना पवित्रता है जहां पर हमारे जन सामोहिक व्यक्तिगत और गुप्त जीवन के बीच में कोई अंतर नहीं है और जो हम कहते हैं और जो हम करते हैं उनके बीच में कोई फरक नहीं पवित्रता पूर्णता से जुड़ी हुई है जब परमेशुर आपको पवित्र बनने के लिए बुलाते हैं वह कह रहे हैं पूरी तरह से मर जाओ दाउद ने प्रार्थना की मेरे पुत्र सुलिमान का मन ऐसा खरा कर दे कि वह तेरी आग्याओं, चितौनियों और विधियों को मानता रहे और यह सब कुछ करे और उस भवन को बनाए जिसकी तैयारी मैंने की है यह ध्यान देना आवशक है कि उस मंदिर को बनाने के लिए बहुत सा पैसा एक खटा करने की आवशकता थी उन्होंने इसे प्राप्त किया क्योंकि लीडर्स ने अगवाई की सभी लीडर्स ने पहले दिया, फिर दूसरे लीडर्स ने दिया फिर सभी लोगों ने इच्छा पूर्वक दिया, उत्सव मनाते हुए परमेश्वर चाहते हैं कि आप इच्छा पूर्वक दें यदि आप इच्छुक नहीं हैं तो आप प्रार्थना कर सकते हैं परमेश्वर मुझे इच्छुक बनने के लिए इच्छुक बनाईए और जैसा कि सैंडी मिलर अक्सर कहते हैं आप प्रार्थ ना कर सकते हैं परमेश्वर मुझे इच्छुक बनने की और इच्छा करने के लिए उप्युक्त बनाईए जैसे ही परमेश्वर के लोगों ने इच्छा पूर्वक दिया वे महान आनन से भर गए जो कुछ आपके पास है वह परमेश्वर से आता है यह सब कुछ आपका था जैसे ही आप उदारता से और मुक्त रूप से अपने श्रोतों को परमेश्वर के काम के लिए देते हैं आप महान आनन से भर जाते हैं पवित्र मंदिर जिसे दाउद और सुलेमान ने बनवाया वह केवल चर्च की पवित्र मंदिर की तयारी थी जहां पर पवित्रात्मा रहते हैं ना केवल आत्मा चर्च में रहते हैं वह आपके अंदर भी रहते हैं आपका शरीर पवित्रात्मा का मंदिर है पहला कुरंति परमेश्वर, मैं प्रार्थना करता हूँ, आज मुझे अपनी पवित्रात्मा से भढ़ दीजिए और मेरी सहायता कीजिए पवित्र बनने में पहला इतिहास 29 क्योंकि उन्होंने मुक्त रूप से और पूरे दिल से परमेशर को दिया मैं हमेशा परमेशर के प्रावदान और परमेशर के लोगों की अकतनी उदारता पर आश्चर्य करती हूँ चर्च के कारी के लिए हमने फिर से परमेशर के असाधरन प्रावदान को देखा है टीक जब चीजें असंभव लग रही थी मुझे नहीं लगता कि मैं इस अद्बुत उदारता के लिए परमेशर का परियाप्त धन्यवाद दे सकती हूँ आज का वचन फिर दावद ने अपने पुत्र सुलेमान से कहा हियाओ बांद और द्रड होकर इस काम में लग जा मत डर और तेरा मन कच्चा ना हो क्योंकि यहोवा परमेशर जो मेरा परमेशर है वो तेरे संग है और जब तक यहोवा के बवन में जितना काम करना हो वो ना हो चुके तब तक वो ना तो तुझे दोखा देगा और ना तुझे त्यागेगा बजन सहीता 28 का 20